हरिओम, आप लोगों का Maya Graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है coreldraw में एक auto id card आप कैसे क्रिएट कर सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, एक कार्ड को मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, उसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। इधर क्या है एम्प्टी स्पेस पे माउस राइट क्लिक करके इसको इंपोर्ट करता हूँ मैं। अभी देखो इधर क्या है, एक कार्ड है, सो इसको डबल क्लिक किया मैंने। अभी इधर क्या है, सिर्फ क्लिक करना है, ड्रैग नहीं करना है। सो अभी देखो इस कार्ड का जो साइज़ है ये क्या है, 85 बाय 54 रखना है आपको। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको 85 बाय 54 रखा है मैंने। अभी देखो इसको क्या है, एक बार डीसेलेक्ट करता हूँ। डीसेलेक्ट करने के बाद अभी ये जो पेज का साइज़ इधर आपको क्या बता रहा है, ए फोर दिखा रहा है। तो अभी इसका भी साइज़ मैं चेंज कर लेता हूँ, यानी इसको भी क्या है 85 बाय 54 कर लेता हूँ। सो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इस कार्ड को सेलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, पी प्रेस करता हूँ तो ये पेज पे सेंटर पे आ गया। सो इतना करने के बाद आपको क्या करना है, जो भी आपका डाटा है उसको एक्सेल में लाके वर्क करना है। तो अभी मैं इधर एक्सेल में आता हूँ। एक्सेल में क्या है, इधर फाइल में आके ओपन बोलता हूँ, यानी इधर भी मैंने क्या है एक फाइल को रेडी करके रखा है। अभी इसमें क्या है, डेस्कटॉप पे मैंने ये रखा है, इसमें id card करके एक फोल्डर है। सो इसके अंदर अभी देखो ये क्या है, ऑल एक्सेल फाइल्स करके है। इसमें आके अभी मैं क्या करता हूँ, ऑल फाइल्स बोलता हूँ। सो देखो अभी टोटल सब फाइल आपको दिखा रहा है। सो इसमें क्या है, एक लिस्ट करके मैंने फाइल रेडी करके रखा है, इसको ओपन बोलता हूँ मैं। सो अभी देखो इसको नेक्स्ट बोलता हूँ। सो अभी इसको फिनिश बोलने से देखो ये फाइल ओपन हो गया अभी। सो इसमें देखो अभी मैंने इधर नेम करके रखा है, यानी इधर नेम को टाइप किया है, एड्रेस वन एड्रेस टू है। सो यहाँ पे जो भी डाटा है उसको टाइप करके रखा है, और इधर रोल नंबर है, डिवीजन है और फ़ोन नंबर है। इतना टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, इधर आके फाइल में आना है, आके इधर आपको क्या करना है, सेव एज बोलना है। सेव एज में आने के बाद आपको क्या करना है, इधर अभी देखो लिस्ट करके मैंने नाम दिया है। अभी इसको क्या है, एक नाम देता हूँ मैं, लिस्ट फाइनल करके देता हूँ। सो अभी इसमें आपको जो फॉर्मेट में सेव करना है वो क्या है, टेक्स्ट में आके इधर टैब डिलिमिटेड करके है, इसमें आपको सेव करना है। अभी इसको सेव बोलता हूँ मैं, इसको एस बोल देना आप। सो अभी देखो ये फाइनल करके ऐसे सेव हुआ है। अभी इस फाइल को आपको क्या करना है, क्लोज करना है। अभी इस फाइल को क्या है, क्लोज करता हूँ मैं, क्लोज करके इसको एस बोल देता हूँ, तो ये क्लोज हुआ है। सो क्लोज करने के बाद इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। अभी देखो ये क्या है, coreldraw में आ गए हम। सो अभी इधर क्या है, फाइल में आता हूँ। फाइल में आके आपको क्या करना है, इधर प्रिंट मर्ज में आना है, इधर क्रिएट लोड प्रिंट मर्ज करके है, इसमें आता हूँ। सो इसमें आने के बाद आपको क्या करना है, इधर इंपोर्ट फाइल करके है, जो फाइल हमने सेव करके रखा है उसको इधर इंपोर्ट करना है।
सो इंपोर्ट में आने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर डेस्कटॉप पे ID card करके फोल्डर है, इसके अंदर क्या है, मैंने इधर टेक्स्ट का फाइल है, यानी अभी देखो ये रिच टेक्स्ट फॉर्मेट करके है, जो फॉर्मेट है इसको टेक्स्ट फाइल बोलता हूँ। सो देखो अभी ये आ गया। अभी इधर मैंने सेव करके रखा था लिस्ट फाइनल करके, इसको सेलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर ओपन बोल देता हूँ। तो देखो अभी ये कंप्लीट डाटा क्या है इस तरफ आ गया अभी, ये समझ में आ रहा है आपको। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको फिनिश बोल देता हूँ। सो देखो अभी ये एक डॉकर आ गया। अभी इस डॉकर में आपको क्या करना है, अभी देखो ये नेम करके है, इधर इंसर्ट सिलेक्टेड फील्ड करके है, इसको क्लिक करता हूँ मैं। तो देखो अभी ऐसा आ गया, ये नेम इधर आ गया। अभी मैं क्या करता हूँ, एड्रेस में आता हूँ, इसको भी क्या है इंसर्ट सिलेक्टेड फील्ड करके है। इसी तरह क्या है इन सबको क्या है इंसर्ट कर लेता हूँ मैं। अभी देखो एड्रेस टू हो गया और रोल नंबर को करता हूँ, इसी तरह डिवीजन को और फ़ोन नंबर को भी करना है आपको। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इन सबको ऐसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी देखो नेम को अलग रखा है मैंने, यानी उसका जो साइज़ है उसको थोड़ा चेंज करता हूँ मैं। अभी देखो इन सबको क्या है नाइन पॉइंट रखा है मैंने। अभी देखो इस फॉन्ट का जो स्टाइल है इसको चेंज कर लेता हूँ मैं, इसको इस स्टाइल में चेंज कर लिया मैंने। और इसका जो फॉन्ट का साइज़ है इसको भी चेंज कर लेता हूँ। समझो अभी इसको एक फोर्टीन पॉइंट रखता हूँ और इसका कलर भी चेंज किया मैंने। और इसका जो अलाइनमेंट है इसको सेंटर रखता हूँ, यानी जो भी न्यू टेक्स्ट आएगा वो सेंटर से बड़ा हो जाएगा। अभी शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस स्ट्रिप को सिलेक्ट करता हूँ, यानी ये देखो ये ग्रुप है, इसको कंट्रोल यू करता हूँ तो ये अनग्रुप हो गया। अभी इसको सिलेक्ट करके इस स्ट्रिप को लेता हूँ, लेके इसको सी बोलता हूँ तो ये विड्थ में सेंटर आ गया। अभी देखो इसमें क्या है, यहाँ पे फ़ोन है, इसको इधर नीचे लेता हूँ। अभी इसको डिवीजन है इधर लेता हूँ, और ये क्या है एड्रेस टू है, सो और ये एड्रेस वन है। अभी इसको क्या है इधर लेता हूँ मैं, ये रोल नंबर डिवीजन और ये क्या है फ़ोन नंबर आ गया। अभी इन सबको सेलेक्ट करके सी बोलता हूँ और इसका जो अलाइनमेंट है इसको भी क्या है इधर टेक्स्ट अलाइनमेंट भी सेंटर रखता हूँ और इसको क्या है थोड़ा बोल्ड भी कर लेता हूँ मैं, थोड़ा बोल्ड किया मैंने। अभी इसको जो गैप है इसको ठीक करना है मुझे, सो इसको और इसको दोनों को सिलेक्ट करके ग्रुप करता हूँ। ग्रुप करके अभी जो सेंटर में डिवीजन है इसको और इसको सिलेक्ट करके ई बोल देना तो हाइट में सेंटर आ गया। अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करके सी बोलता हूँ तो देखो अभी ऐसे विड्थ में सेंटर में आ गया। सो ये समझ में आ रहा है आपको। अभी ये जो ग्रुप किया था इसको अनग्रुप कर लेता हूँ, अनग्रुप किया मैंने। अभी इधर एड्रेस वन एड्रेस टू में आता हूँ, इन दोनों को सिलेक्ट करके आप क्या करो, अभी एड्रेस वन शिफ्ट के साथ इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके सी बोलता हूँ तो विड्थ में सेंटर आ गया। शिफ्ट के साथ इस स्ट्रिप को सिलेक्ट करके इसको भी सेंटर बोलता हूँ और इसका जो साइज़ है इसको आप जितना साइज़ आप चाहिए आप रख सकते हैं। अभी के लिए इसको एट रखा है मैंने। अभी देखो इन दोनों एड्रेस वन एड्रेस टू दोनों को सिलेक्ट करके आप क्या कर लेना, इधर अलाइनमेंट भी क्या है इधर सेंटर कर लेना। ये क्या होता है टेक्स्ट, जो भी आप टेक्स्ट इंसर्ट करते हो वो दोनों तरफ से बड़ा हो जाएगा।
अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके अभी क्या है, मर्ज टू न्यू डॉक्यूमेंट करके है, इसमें आता हूँ। सो इसमें आने से देखो ये क्या हो गया, अभी एक एक कार्ड का एक एक पेज बन जाता है। देखो अभी इधर आपको ये दिख रहा है। सो वन टू थ्री करके ऐसे पेजेस है। अभी देखो इधर क्या है, नाम भी आ गया और ये क्या है, एड्रेस आ गया, रोल नंबर, डिवीजन और फ़ोन नंबर ये आ गया। अभी देखो इधर क्या है, पेज डाउन करता हूँ। सो देखो अभी ये क्या है, इसे चेंज हो रहा है। सो इस तरह क्या है, आप आसानी से टेक्स्ट को क्या है ऑटो प्लेस आप कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो इसमें क्या है मैनुअली इमेज भी आप क्या है इधर प्लेस कर सकते हैं। अभी देखो इसको इधर राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलता हूँ। सो अभी देखो इस इमेज को लिया मैंने। सो इसको क्लिक करके ड्रैग करता हूँ। सो अभी इसको क्या है, माउस राइट क्लिक से होल्ड करके इसके अंदर आने के बाद क्लिक छोड़ देना है। पावर क्लिप इनसाइड बोलता हूँ तो ये पावर क्लिप हो गया। अभी इसको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए अंदर की तरफ क्लिक करता हूँ तो इसको क्या है आप एडिट कर सकते हैं। इसको थोड़ा बड़ा करके ऐसे नीचे लिया मैंने। अभी कंट्रोल को होल्ड करते हुए बाहर की तरफ क्लिक करता हूँ। सो देखो अभी ऐसा आ गया। सो इस तरह आप इमेज को भी प्लेस कर सकते हैं। अभी देखो इस डॉकर को क्या है क्लोज करता हूँ मैं। अभी देखो मैनुअली मैंने क्या है इन सब में क्या है इमेज को प्लेस कर लिया है। सो इतना करने के बाद अभी देखो इस फाइल को मुझे सेव करना है, तो उसके लिए फाइल में आता हूँ। फाइल में आके सेव एज करता हूँ। सेव एज करने के बाद इधर क्या है फाइनल कार्ड्स करके नाम देता हूँ मैं। सो इतना देने के बाद अभी ये सी डी आर फॉर्मेट में है, इसको सेव करता हूँ मैं। सो सेव करने के बाद अभी देखो ये क्या है, नंबर ऑफ पेजेस है। इन सब पेजेस को मुझे क्या करना है, जेपीजी फॉर्मेट में सेव करना है। तो उसके लिए भी एक पाथ देने के लिए अभी मैं एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ। इधर एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करके इंपोर्ट करता हूँ। सो अभी देखो ID card फोल्डर में है हूँ मैं अभी। सो इसी में क्या है, इधर राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करके न्यू में आता हूँ, फोल्डर बोलता हूँ। सो अभी इसका जो नाम है इसको कार्ड्स करके देता हूँ। सो कार्ड्स करके नाम दिया मैंने। अभी इसको क्या है कैंसिल करता हूँ। इधर एक कार्ड करके एक फोल्डर क्रिएट हो गया अभी। सो अभी मुझे क्या करना है, इधर टूल्स में आना है। टूल्स में आके स्क्रिप्ट्स में आता हूँ। इधर क्या है रन स्क्रिप्ट करके है, इसमें आता हूँ मैं। सो यानी ये क्या करता है, हर एक पेजेस को क्या है अलग अलग जेपीजी फाइल में सेव करके रखेगा ये। सो अभी इधर माइक्रोजिन में आता हूँ, आके इधर क्या है ऑल स्टैंडर्ड प्रोजेक्ट लेता हूँ। इसमें क्या है कन्वर्ट स्टार्ट करके है, इसमें आके रन बोलता हूँ। सो अभी देखो इधर क्या है आपको सोर्स लेना है, यानी सोर्स कहाँ पे है, इस फाइल को जहाँ पे हमने सेव किया है उस पाथ को देना है। इधर क्लिक करता हूँ, क्लिक करके यहाँ पे आता हूँ। सो इसमें देखो मैंने डेस्कटॉप पे इसको सेव करके रखा है, इसको डेस्कटॉप पे ID card करके फोल्डर है, सो इसके अंदर रखा है मैंने। सो इसको ID card को सिलेक्ट करके इसको ओके बोल देता हूँ। तो देखो अभी फाइल सर्च हैज कंप्लीटेड करके है, उस फोल्डर में जितने भी फाइल्स है वो इधर आपको दिखा रहा है। सो इसमें अभी मैं क्या करता हूँ, जो फाइनल कार्ड करके हमने नाम दिया है इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, इधर ऐड करना है, तो इधर आ गया ये। सो अभी आपको क्या करना है, इसको ओके बोल देना है। तो ये पाथ ले लिया। अभी अभी डेस्टिनेशन देना है।
अभी जो न्यू फोल्डर हमने क्रिएट करके रखा था उस पाथ को इधर देना है आपको, डेस्टिनेशन इधर क्लिक करता हूँ मैं। क्लिक करके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको भी क्या है डेस्कटॉप पे ही रखा है हमने। डेस्कटॉप पे क्या है, इधर id card के अंदर इधर कार्ड्स करके नया फोल्डर क्रिएट किया था मैंने। सो इसको सेलेक्ट करके इसको ओके बोलता हूँ। सो ये पाथ ले लिया अभी डेस्टिनेशन का। अभी आपको क्या करना है, कन्वर्ट टू जेपीजी करना है। तो इधर क्लिक करता हूँ, क्लिक करके इसको स्लाइड करो आप। स्लाइड करके इधर जेपीजी बिटमैप करके है, इसको सिलेक्ट किया मैंने। Save each page as separate file करके है, इसको एक्टिव रखना है। इसको एक्टिव रखते हुए और जो रेजोल्यूशन है इसको 300 रखता हूँ। रेजोल्यूशन को इधर 300 रखा है मैंने। और मोड को क्या है आरजीबी है, अगर आप चाहे तो अलग सी एम वाई वगैरह ले सकते हैं। अभी के लिए आरजीबी रखा है मैंने। अभी इसको क्या है कन्वर्ट बोलता हूँ मैं। सो अभी क्या हो जाएगा, हर एक पेज को जेपीजी में सेव कर देगा ये। अभी देखो ये क्या है, फाइल कन्वर्ट हैज़ कंप्लीटेड करके आ गया। अभी इसको ओके बोलता हूँ मैं। सो अभी इसको आप क्या करो, एग्जिट करो। एक बार मैं इंपोर्ट करके देखता हूँ। एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलो आप। सो इंपोर्ट में देखो अभी ये कार्ड करके फोल्डर है, इसको डबल क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये सब क्या है, ऐसे अलग नाम से जेपीजी में सेव हुआ है। सो अभी इसको क्लोज करता हूँ मैं। अभी उन सबको क्या है, एक ही शीट में आपको प्लेस करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर Photoshop में आता हूँ। Photoshop में आके आपको क्या करना है, इधर फाइल में आना है। फाइल में आके आपको ऑटोमेट करके है, इसमें आता हूँ। इसमें क्या है, कॉन्टैक्ट शीट करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं। सो अभी ये आ गया। इसमें आपको क्या करना है, सोर्स का फोल्डर आपको ये करना है, इधर फोल्डर है। सो उसका पाथ के लिए चूज करता हूँ मैं। सो इसमें देखो ये कार्ड्स करके है, id card फोल्डर है, उसके अंदर क्या है कार्ड्स करके है, इसको ओके बोलता हूँ मैं। अभी आपको क्या करना है, इधर देखो आपका जो कार्ड का साइज है 85 बाई 54 है। विड्थ में हमको 5 कार्ड्स रखना है और हाइट में 6 रखना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर जो विड्थ है 42.5 सेंटीमीटर रखा है मैंने, और जो हाइट है 32.4 सेंटीमीटर रखा है, और जो रेजोल्यूशन है 300 है, और इसमें क्या है कलर मोड क्या है आरजीबी है। और इसमें देखो आपको क्या करना है, कॉलम्स 5 रखना है, और जो रोज है इसको 6 रखा है मैंने। और इसको आपको क्या करना है, ये देखो यूज स्पेसिंग अगर ये एक्टिव है तो इसको रिमूव करो आप, और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में इसको 0 रखना है आपको। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, ओके प्रेस करना है। तो देखो ये क्या होता है, ऑटोमेटिकली सब कार्ड्स क्या है अरेंज हो जाएंगे। अभी ये देखो कार्ड सब अरेंज हो गया। अभी अभी देखो ये सेकंड शीट है, अभी मैं फर्स्ट शीट में आता हूँ तो देखो अभी ऐसे कार्ड्स क्या है, फाइव कॉलम्स है और सिक्स रोज में ये अरेंज हो गया है। इसको क्या है आप जेपीजी में सेव करके आप प्रिंट के लिए भेज सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।